सूप्रभाद बच्चों ये देखो एक बार गर्मे की चुटियों में एश्वरिया कौन बच्चों ऐसे एश्वरिया अपनी नानी के घर पर आई कोनाई बच्चो एश्वरिया कहाँ पर अपनी नानी के घर पर नानी के घर का एश्वरिय देखते ही बनता था उसमें सभी एश्वराम की सभी स्विधाएं मोजूद थी क्या देखा बच्चो नानी के घर का एश्वरिय और एश्वर राम की सबी स्विधाएं उस घर में मुझूद थी जो कि एश्वरिया को अच्छी लगी एश्वरिया ने रामु काका से पूछा कि नानी कहां पर है क्या पूछा एश्वरिया ने रामु काका से उसने पूछा कि जो मेरी नानी है वो कहां पर है एश्वरिया जो है वो फिर दोड़ कर नानी के कमरे में गई और खुर्शी से चिलाई नानी नानी मैं आ गई और दोड कर नानी से लिपट गई क्या किया नानी नानी कहके चिलाया और नानी को जाकर लिपट गई गले लग गई नानी ने कहा रुक जा नटखट मेरी आइनक क्या गिर जाएगी ऐसे आइनक गिर जाएगी और खिल खिला कर हर्स पड़ी नानी ने खाने में एश्वरिया के लिए एच्छीक पकवान बनाए क्या बनाए बचो ऐसे एच्छीक, ऐसे एच्छीक मतलब उसके मन पसंद का खाना बनाया एश्वरिया नानी से कहा नानी नानी बाहर कोन आया है एरावत ऐसे एरावत आया है क्या कहा एश्वरिया ने कि एरावत आया है मतलब हाथी आया है नानी ने कहा बेटा मैं बाहर नहीं आ सकती मेरे पैरों में बहुत एठान ऐसे एठान कि किसमें एठान थी पैरों में एठान है इसलिए मैं बाहर नहीं आ सकती और शाम को क्या हुआ शाम को रामु काका एश्वरिया को आईस्क्रीम खिलाने के लिए बाहर ले कर गई कहा ले कर गई बच्चो बाहर ले कर गई रामु काका पर नानी को बहुत ही एतबार था इसलिए उन्होंने एश्वरिया को आईस्क्रीम खाने के लिए उनके साथ भेजा तीन चार दिन तक एश्वरिया ने नानी के पैरों की नियम से मालिश की क्या की बच्चों पैरों की नियम से मालिश की जिससे नानी के पैरों की जो एठन थी वो बिलकुल ठीक हो गई क्या हो गई बिल्कुल ठीक हो गई और जो नानी और एशुरिया थी वो रोज शाम को बगीचे में खेलने लगे तो बच्चो हमारी कहानी यहीं परसमाप्त होती है और अब हम उन शब्दों की दोराई करेंगे जो हमने अपनी कहानी में किये थे तो बच्चो शुरू करते हैं अपने शब्दों की दोराई तो बच्चो देखो यह क्या है एनक यह एनक जो है वो किसने लगाई थी नानी ने बहुत अच्छे बच्चो किसने लगाई थी नानी ने एनक लगाई थी यह क्या है बच्चो यह है एरावत क्या है बच्चो ऐसे एरावत जो घर के बहार आया था और ये क्या है बच्चों हमने आएके शब्दों में ये किया था ना बहुत अच्छे एश्वर ये ऐसे एश्वर ये और ये क्या है ऐसे ऐलान ऐसे ऐलान किसी जीज़ का ऐलान करना तो बच्चो हमारी दोराई और कहानी यहीं साप्त होती है तब तक बाई बाई